स्टार प्लस के ऐतिहासिक शो CHANDRA-नंदिनी की कहानी में काफ़ी सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स के बाद अब कहानी में बेहद ही दिलचस्प मोड़ आने वाला है। धर्मा और कार्तिके हमेशा हमेशा के लिए एक दूसरे से जुदा होने वाले हैं। दोनों अपने प्यार की कुर्बानी देकर एक दूसरे से दूर भी होने वाले हैं, क्योंकि हेलेना ने अपनी बेटी Alice की शादी राजकुमार कार्तिके से कराने के लिए ऐसा जाल बुना है जिसमें धर्मा और कार्तिके बुरी तरह से फंस जाते हैं। हेलेना ने कार्तिके के साथ अपनी बेटी Alice की शादी करवाने के लिए राजनीतिक दबाव डालती है, जिससे धर्मा बहुत ज़्यादा डर जाती है कि अगर कार्तिके ने Alice से शादी नहीं की तो बिंदुसार गुस्से में चंपा नगर पर हमला कर देगा और सब कुछ बर्बाद कर देगा। इसलिए धर्मा कार्तिके को समझाती है कि चंपा नगर की भलाई के लिए अपने प्यार की कुर्बानी देनी ही होगी और उसे Alice से शादी करनी ही पड़ेगी। हालाँकि शुरू में कार्तिके किसी भी कीमत पर धर्मा से दूर होने को तैयार नहीं होता। वो धर्मा को भागकर शादी करने की बात कहता है, लेकिन धर्मा उसे कहती है कि हमारी शादी चंपा नगर की प्रजा के लिए ठीक नहीं है, इसलिए भलाई इसी में है कि दोनों एक दूसरे को भूल जाएँ। जिसके बाद कार्तिके बुझे मन से धर्मा से दूर हो जाता है और Alice से शादी करने के लिए राजी भी हो जाता है। न्यूज़ रूम से तस्कीन हुसैन की रिपोर्ट। सीरियल से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए Hindi Dawk.